अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं घर पर trending Burger recipe, जो कि जो कि काफ़ी trending में चल रहा है और इसको उल्टा burger भी कहते हैं और काफ़ी इसको जंबो burger भी कह सकते हैं। बहुत ही मज़े का बनता है ये और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा। बच्चों को आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो चलिए फटाफट से हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो एक किलो हमने उबले हुए आलू ले लिए हैं, मैश कर लिए इसको। एक टेबल स्पून चिली फ्लेक्स डाल देंगे इसमें और आधा टेबल स्पून हम इसमें ऑरिगेनो डाल देते हैं और आधा टेबल स्पून हम इसमें डाल देते हैं ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर और एक टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे गार्लिक सीजनिंग पाउडर या फिर गार्लिक पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं, बिना इसके भी बना सकते हैं। एक टीस्पून हम इसमें डाल देंगे नमक या फिर नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और अब हम इसमें डाल देंगे पाँच से छः बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसको डालकर हम अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे हाथों से। तो हाथों से मिक्स करते हुए अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लीजिए ताकि सारे मसाले जो है वो आलू में मिक्स हो जाएं। तो ये देखिए अच्छी तरीके से हमने इसको मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब हम यहाँ पर ब्रेड ले लेते हैं। तो एक पैकेट हमने ब्रेड ले लिया है और जो ब्रेड की कोशिश करें कि बड़ी स्लाइस हो या छोटी हो तो उसको आप ग्लास की मदद से कट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर जंबो burger बना रही हूँ तो इसलिए मैंने एक कटोरी, स्टील की कटोरी ले ली है। इसको हमने ब्रेड को, एक ब्रेड को हमने अच्छी तरीके से पूरा काट लिया और जो साइड से जो बचा हुआ है उसको हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने बड़े बड़े पीसेस में इस तरीके से कटोरी की मदद से काट लिया। आप चाहे तो ग्लास की मदद से काटें तो छोटे burger बनेंगे, इसलिए अब मैं यहाँ पर बड़ा बना रही हूँ इसलिए कटोरी से इसको कट कर रही हूँ। और दोनों पीसेस पर अच्छी तरीके से हम टमाटर का सॉस लगा लेंगे। और एक चीज़ का स्लाइस हमने ले लिया है, इसको इस तरीके से हम फोल्ड करके अच्छी तरीके से इस पर कवर कर लेंगे। ये देखिए इस पर अच्छी तरीके से आ गया है और उल्टा करके इसको इस तरीके से हम रख लेंगे सैंडविच की तरह। और जो आलू का मिक्सचर हमने बनाकर तैयार किया है इसको इस तरीके से फ्लैट करेंगे और इस पर सैंडविच जो हमने बनाई है उसके ऊपर इसको हम अच्छी तरीके से कवर कर लेंगे इस तरीके से टैप करते हुए अच्छी तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके से कटलेट की शेप में या फिर टिक्की की शेप में इसको अच्छी तरीके से कवर कर कर बना बना लीजिए।
और ये burger की रेसिपी जो है बहुत ही trending में चल रही है, काफ़ी वायरल हो रही है। तो हमने भी अपने चैनल पर इसको बनाकर अपलोड कर रहे हैं इसको। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए, बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में और एक burger खाते ही आपका पेट भर जाएगा। तो बहुत ही मज़े का बनता है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए आलू से हमने इसको अच्छी तरीके से सैंडविच जो हमने बनाया था उसको हमने अच्छी तरीके से कवर कर लिया है और एक ये हमारा जंबो burger तैयार हो चुका है। इसी तरीके से सारे पीसेस को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर एक कप हमने मैदा ले लिया है और इसमें हम पानी डाल देते हैं और एक अच्छा सा गाढ़ा सा घोल बनाकर तैयार करेंगे या फिर स्लरी बोलते हैं उसको, वो भी अब बनाकर इसको तैयार कर लें। तो अच्छी तरीके से इसमें कोई गांठ या गुठली नहीं हो, अच्छी तरीके से इसको फेंट लीजिए और अच्छी तरीके से घोल बनाकर तैयार कर लें। ये देखिए अच्छी तरीके से हमने इसको फेंट कर तैयार कर लिया। आप इस तरीके से देख सकते हैं, उंगली को डिप कर लीजिए और इस तरीके से देख सकते हैं आपका बैटर किस तरीके से बनकर तैयार हुआ है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं और बहुत ज़्यादा रनी नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए चार से पाँच burger हमने यहाँ पर बनाकर तैयार किया है। तो चलिए अब हम इसको ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करेंगे। तो यहाँ पर ब्रेड क्रम्ब हमने ले लिया है, इसको हम साइड में रख लेते हैं। जितने भी ब्रेड बचे थे उसके हमने ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं। तो अब मैदे के घोल में हम एक एक burger के पीसेस को इस तरीके से डिप करेंगे और इसको निकाल कर हम ब्रेड क्रम्स में डाल देंगे और अच्छी तरीके से कोटिंग इसकी कर लेंगे। तो आप भी इस तरीके से burger ज़रूर घर पर बनाकर तैयार करें। आप चाहें तो इसको बनाकर फ्रीज़र में स्टोर करके भी रख सकते हैं, जब भी दिल करे तब इसको फ्राई कर लीजिए। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमने इसकी कोटिंग कर ली है, ब्रेड को अच्छी तरीके से कोट कर लिया है burger के ऊपर और ये और भी साइज़ में बड़ा हो चुका है कोटिंग करने के बाद। तो इसी तरीके से हम सारे burger को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक burger को मैं फिर से आपको इसकी कोटिंग करके दिखाती हूँ। तो इसको मैदे में अच्छी तरीके से डिप कीजिए और ब्रेड क्रम्स में इस तरीके से डाल दीजिए और अच्छी तरीके से दोनों हाथों से टैप करते हुए अच्छी तरीके से इसकी कोटिंग कर लीजिए। और जब भी इसकी कोटिंग करेंगे तो ये और भी साइज़ में बड़ा हो जाएगा। इसी, इसीलिए मैंने इसको नाम दिया है जंबो burger या फिर उल्टा burger भी इसको बोल सकते हैं। बहुत ही मज़े का लगता है खाने में। तो इसी तरीके से हम सारे burger को कोटिंग करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए चार से पाँच burger हमने बनाए हैं, यहाँ पर बनाकर हमने इसको तैयार कर लिया है। तो इसी स्टेज पर आप इसे अच्छी तरीके से फ्रीज़र में स्टोर करके भी रख सकते हैं, बच्चों के लिए या फिर बड़ों के लिए जब भी दिल करे तो इसे फ्राई कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे अभी फ्राई कर लेते हैं।
तो हमने यहाँ पर तेल गरम करने के लिए रखा था, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो तेल में हम इसको डाल देंगे और बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर इसको फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई कर लें, वरना ये ब्रेड क्रम्स जो है वो जल जाएंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा सुनहरा जब ये हो जाए, थोड़ा सा गोल्डन, तो इसको पलट लेंगे। तो दोनों तरफ से अच्छी तरीके से पलटते हुए इसको अच्छी तरीके से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारा burger जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है, क्रिस्पी हो चुका है। तो इसी तरीके से हम इसको और भी burger को फ्राई कर लेंगे, इसको एब्जॉर्बिंग पेपर पर निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर burger को अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। तो इसको हमें अलग से burger पाव के साथ खाने की ज़रूरत नहीं है, इसको ऐसे ही टमाटर सॉस के साथ या मेयोनीज़ के साथ इसको सर्व करें, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए मैं burger को आपको कट करके दिखा देती हूँ। तो ये देखिए चाकू की मदद से हम इसको इस तरीके से कट कर लेंगे और आप देख सकते हैं अंदर से चीज़ जो है वो मेल्ट हो चुका है और ब्रेड भी दिखाई दे रहा है और आलू की फीलिंग जो है वो भी दिख रही है अच्छी तरीके से। अंदर से सॉफ्ट जूसी है और ऊपर से क्रिस्पी ये बनकर तैयार हुआ है। तो आप टमाटर सॉस की जगह पर यहाँ पर मेयोनीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मेयोनीज़ भी लगा सकते हैं, या फिर जब इसे सर्व करें तो मेयोनीज़ के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जंबो burger या फिर उल्टा burger यहाँ पर बनकर हमने तैयार कर लिया है इसको यहाँ पर। तो इसको हमने यहाँ पर सर्व किया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये उल्टा burger की रेसिपी या फिर जंबो burger की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।